ये थोड़े बहुत इश्यूज है और आई क्लाउड तो भाई महाटट्टी है। सो Guys 2015 में मैंने अपना ये चैनल स्टार्ट किया है। मेजरली इस चैनल पर मैं स्मार्टफोन के रिव्यूज़ करता हूँ, बट आज तक के मैंने एक भी आईफोन का रिव्यू नहीं किया। आईफोन 6 के बाद मैंने अभी तक एक भी आईफोन यूज़ ही नहीं किया, रिव्यू करने की तो बात ही छोड़ दो। बट अभी रिसेंटली जब एप्पल ने ये जो अपना लेटेस्ट स्मार्टफोन लॉन्च किया iPhone SE 2020, तो मैंने सोचा यार मंगा लेता हूँ और देखता हूँ किस तरह से ये फ़ोन परफॉर्म करता है। और मतलब मेरी एक्सपेक्टेशन तो इतनी ज़्यादा थी नहीं, बट मैंने बहुत सारी बातें इसके बारे में सुनी थी। जैसे मेरे पास वो मैकबुक भी मैंने ले लिया था, तो मैंने इसके बारे में इकोसिस्टम वगैरह के बारे में बहुत सारी बातें सुनी थी, तो मैंने सोचा मंगा लेता हूँ और देखता हूँ किस तरह से। बाय the way लगभग लगभग 45 डेज हो गए मुझे इसको यूज़ करते हुए। कभी इसको मैं एज अ प्राइमरी यूज़ करता हूँ, कभी as a secondary smartphone use करता हूँ। इसमें मेरे सारे बैंकिंग एप्लीकेशंस है, बट व्हाट्सएप को छोड़ के। So guys I am a hardcore Android user और इसको 45 डेज से मैं यूज़ कर रहा हूँ। तो आज मैं आपको अपना पूरा एक्सपीरियंस बताने वाला हूँ एक आईफोन यूज करने का। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is a full review of iPhone SE 2020। So let's begin. So guys हम लोग रिव्यू स्टार्ट करते हैं अपना बिल्ड क्वालिटी और डिजाइन से। तो बिल्ड क्वालिटी तो भाई बहुत ही ज़्यादा सॉलिड है, पूरा एल्यूमिनियम का फ्रेम एकदम ज़बरदस्त, आगे ग्लास है पीछे ग्लास है, मतलब ऐसा बोलोगे ना स्लिम ट्रिम एकदम सेक्सी, भाई कोई भी प्रॉब्लम नहीं बिल्ड क्वालिटी के मामले में। बट जब डिज़ाइन की मैं बात करता हूँ तो भाई पहली बात तो काफ़ी छोटा है, तो small phone lovers will love the design. But देखो मेरे को ना इतना कुछ खास लगा नहीं, क्योंकि साला 4.7 इंच का डिस्प्ले है, ऊपर इतना बड़ा बेजल, नीचे इतना बड़ा बेजल, साला ऐसा लगता है 2015 का फोन है। अभी के टाइम पे देख रहे हो सब छः साढ़े छः इंच के फोन। तो जब मैं फर्स्ट टाइम इसमें शिफ्ट किया ना तो मुझे तो बहुत अजीब लगा, इवन कीबोर्ड से यूज टू होने में मेरे को 2-4 दिन लगा। तो डिजाइन काफी बेकार है यार, अब बेकार नहीं बोलूंगा मैं, एक्चुअली बहुत छोटा है मेरे नजरिए के हिसाब से। बट अगर डिज़ाइन के बाद मैं डिस्प्ले की बात करूँ तो डिस्प्ले 4.7 इंच की एचडी वाली डिस्प्ले है, ज़्यादा बहुत ज़्यादा रेजोल्यूशन वगैरह नहीं है, आईपीएस भी है। बयालीस हज़ार का फ़ोन है बाय the way, हाँ ये याद रखो। 720p देख के मत बोलो भाई, ये आईपीएस जो है ना वो एमोलेड से भी ज़्यादा कोई कोई मामले में अच्छा है। सस्ते फ़ोन वाले एमोलेड डिस्प्ले आते हैं उनसे तो ज़्यादा ही बेटर है, मैं ऐसा बोलूँगा, क्योंकि भाई कलर्स वगैरह एक नंबर एकदम एक्यूरेट कलर्स है। और डिस्प्ले की ब्राइटनेस भाई ये 42,000 का ये है ना वन प्लस एट, इससे भी ज़्यादा ब्राइट है डिस्प्ले डायरेक्ट सनलाइट में, बहुत अच्छा डिस्प्ले, डिस्प्ले की क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। लेकिन साला इतने बड़े बड़े बेजल्स है ना, दिमाग खराब हो जाता है, एकदम एकदम पुराना लगता है फ़ोन। यूज टू होने की बात है गाइस, यूज टू होने में थोड़ा टाइम लगता है, बाकी फिर मजा आता है यूज करने को। तो डिस्प्ले के बाद अगर मैं परफॉर्मेंस की बात करूँ तो ये जो फ़ोन है इसके अंदर हमें मिलता है एप्पल का A13 Bionic chipset, जो सेम Processor iPhone 11 प्रो और प्रो मैक्स में मिलता है, iPhone 11 में भी मिलता है। तो इसका परफॉर्मेंस तो भाई क्या ही बोलूँ मैं, बहुत ही ज़बरदस्त परफॉर्मेंस है, नो हिकअप्स नथिंग। अब मैं एक बात बताता हूँ, इतने दिन से मैं एंड्रॉइड फ़ोन यूज़ कर रहा हूँ ना, अच्छे से अच्छे फ्लैगशिप्स को मैंने यूज़ किया ANDROID में, लेकिन मैं हमेशा हमेशा मैंने एक चीज़ नोटिस की है कि कभी ना कभी कुछ ना कुछ तो हिकअप्स आता ही है। फ़ोन चलाते रहो रुक जाता है, फ्रीज हो जाता है, व्हाट्सएप खोलते खोलते फ्रीज होता है, यूट्यूब क्रैश होता है। ऐसा मैंने एक भी बार इसमें नोटिस नहीं किया। मतलब अभी इतने दिन से मैं यूज़ कर रहा हूँ, एक भी बार मेरे को इसको रीस्टार्ट तक नहीं करना पड़ा। फ़ोन एकदम स्मूथ चलता है भाई, एकदम ज़बरदस्त। अब साठ हर्ट्स का डिस्प्ले है, सिक्सटी हर्ट्स का, with one twenty hertz touch sampling rate. अभी मैं बोलूँगा ना, मैं ये जो फ़ोन है नाइन्टी हर्ट्स के साथ में आता है, वन प्लस एट। अभी इसको और इसको मैं साइड बाय साइड चलाता हूँ साथ में, तो मेरे को लिटरली इस पे आने के बाद इतना फर्क नहीं फील होता जितना फर्क मेरे को नॉर्मल फोन्स पे फील होता। पता नहीं इसका एनिमेशन कुछ अलग तरीके से ट्यून किया है, तो वो ऐसा लगता है, मतलब मोशन ब्लर वगैरह उन लोग ने थोड़ा एडजस्ट किया अजीब तरीके से, तो उससे ऐसा फील होता है ना कि फोन बहुत ज्यादा स्मूथ है। पबजी की बात कर रहा हूँ तो पबजी में भाई फ्रेम ड्रॉप ही नहीं होता, फेमस ही यार पबजी वगैरह में कोई भी दिक्कत ही नहीं होता, एक नंबर चलता है। लेकिन इतनी छोटी स्क्रीन में ना मजा नहीं आता, पूरा उंगलियां जो अगर तुम क्लॉ ग्रिप में खेलते हो ना तो पूरी उंगलियां उसमें आ जाती है, तो फिर वो दिक्कत देता है। तो बस ये समझ लो छोटी स्क्रीन होने की वजह से प्रॉब्लम होती है। बाकी फोन का परफॉर्मेंस बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। अगर मैं परफॉर्मेंस के बाद कैमरास की बात करूँ तो पीछे एक कैमरा, आगे एक कैमरा, बारह मेगा पिक्सल का पीछे है, सात मेगा पिक्सल का आगे। पीछे के कैमरे से फोर के सिक्सटी एफ में वीडियो शूट कर सकते हैं और आगे के कैमरे से टेन एटी पे वीडियो शूट कर सकते हैं। अभी देखो मैं सिंपल सी बात बोलूँ, one of the best camera phone है ये। इसको भी आराम से, आराम से नहीं मतलब कुछ कुछ मामले में ये बीट कर देता है इसको, लेकिन मैंने इसका डेडिकेटेड कंपैरिजन किया कैमरे का, तो अगर आपको देखना तो आप देख सकते हो। Most important thing is that बहुत ज़्यादा रिलायबल है, कभी आपको धोखा नहीं देगा, सबसे बड़ी बात यह है। लेकिन ये सिक्सटी फोर जी बी वाला मॉडल है भाई, अभी दो एक महीना हुआ नहीं, बार बार iPhone storage full, iPhone storage full और आई क्लाउड स्टोरेज फुल, भाई भाई आई क्लाउड में ये करो वो करो, बड़ा मसला रहता है। जो रियर कैमरा है बहुत अच्छा परफॉर्म करता है, डे लाइट हो गया, लो लाइट हो गया, लो लाइट में थोड़ा दिक्कत देता है क्योंकि उसमें डेडिकेटेड लो लाइट मोड नहीं है, तो वो थोड़ा दिक्कत दे जाता है। बाकी फ्रंट फेसिंग कैमरा की सेल्फीज वगैरह भी काफ़ी अच्छी है। अगर अब मैं वीडियोस की बात करूँ तो भाई हैंड्स डाउन बहुत ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का वीडियो बनाता है। तो मेरे ख्याल से इसके ईयर पीस में भी माइक दिया हुआ है, इससे आवाज़ पिकअप करता है, बहुत अच्छी क्वालिटी की आवाज़ रिकॉर्ड होती है। अभी उसके बाद अगर मैं कैमरास के बाद बैटरी लाइफ की बात करूँ तो भाई इसके अंदर अठारह सौ एम एच बैटरी है। कितना? अठारह सौ उन्नीस एम एच, बताओ <laughs> 2020 में अठारह सौ उन्नीस एम एच की बैटरी है और, और पाँच वाट का चार्जर आता, तो वो तो, तो मैंने यूज़ ही नहीं किया, काई को झूठ बोलूँ। एक बार सिर्फ मैंने टेस्ट करने के लिए यूज़ किया था, कितना देर चार्ज करने को लगता है, लगभग लगभग दो घंटा लगता है। अब चार्जिंग करने के लिए मेरे पास वो सैमसंग का फास्ट चार्जर है वायरलेस वाला, उसी से मैं यूज़ करके इसको चार्ज करता हूँ। थैंक गॉड इसमें वायरलेस चार्जिंग दिया हुआ है। लेकिन, लेकिन बैटरी लाइफ की जब मैं बात करूँ तो देखो सिंपल सी बात है, अठारह सौ एम एच है, पता नहीं कुछ तो भी आईओएस का सिस्टम ही एकदम भलता है इन लोग है ना, पता नहीं कुछ तो भी कांड करते भाई। सिंपल सी बात यह है, आराम से आपको एक दिन की बैटरी लाइफ मिल जाएगी अगर आप नॉर्मल यूजर हो। सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये है ना, मैं इसमें यूट्यूब नहीं देख पाता हूँ यार, क्योंकि मेरे को आदत है टू एक्स पे करके वीडियो देखने की, टू एक्स स्पीड पे करके, और उसमें अगर मैं टू एक्स पे करता हूँ तो एकदम टीनी टीनी साउंड आता है, पता नहीं क्या प्रॉब्लम है यार। ये सब आईफोन में, मैंने सब अपने दोस्तों से पूछा, सब आईफोन में ये प्रॉब्लम है। अगर मैं पॉडकास्ट में जाकर टू एक्स पे करता हूँ तो एकदम परफेक्ट आवाज आती है, जो एप्पल का पॉडकास्ट है, तो टीनी आवाज आती है एकदम, मतलब ऐसा हाई पिच साउंड आता है, तो मुझे बहुत ही अजीब लगता है। इसके लिए मैं इसमें यूट्यूब वीडियोज भी नहीं देखता हूँ, क्योंकि मेरी आदत है टू एक्स पे करके देखने की।
तो इसकी वजह से और भी बैटरी बचती है। और गेम खेलने का तो सवाल ही नहीं, खाली कॉल्स वगैरह हो गया, फोटो वीडियो, बस ये तीन काम के लिए मैंने ये फ़ोन को यूज़ किया है। तो मेरे हिसाब से बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छा है। मैं कुछ सात आठ दिन इसको डेडिकेटेडली यूज़ किया हूँ, तो उसमें मेरे हिसाब से देखो अगर सुबह चार्ज करके निकलोगे ना तो शाम को छः पाँच छः बजे तक के फिर आपको चार्ज करना पड़ेगा, नहीं तो फिर डेड हो जाएगा। तो मेरे को टेंशन नहीं है, मेरे को क्या रहता है, मैं आया ऑफिस पहुंचा, वायरलेस चार्जिंग पे रख दिया तो चार्ज होने लगा, सिंपल सी बात है। मैंने इसको बैटरी ड्रेन टेस्ट भी किया, मतलब पबजी खेल के एच डी आर एक्सट्रीम में दो घंटे में फुस हो गई थी हवा, तो ऐसा समझ लो। सो गाइज ये थी मेरी बैटरी लाइफ की बात। अभी मैं सॉफ्टवेयर की तरफ बढ़ता हूँ, यहाँ पर सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो भाई इसमें आई ओ एस 14 बीटा चला रहा हूँ मैं, 13 भी चलाया था कुछ दिन, और ये भाई ये चीज़ में तो भाई मजाक नहीं कर रहा हूँ, बहुत सही चीज़ है, बहुत सही भी है और बहुत गलत भी है। पहली बात तो अगर मैं सही की बात बताऊँ तो देखो इकोसिस्टम है, पहली बात तो मिलता है हमको, वो सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर का जो कॉम्बिनेशन है और जो इकोसिस्टम है भाई वो बहुत ही लाजवाब है। मेरे पास मैकबुक है, अभी इसमें अगर मेरे को कॉल आया ना तो मैं मैकबुक पे रिसीव कर सकता हूँ, पहली बात। दूसरी बात, अगर मैंने इसमें कुछ कॉपी किया, कोई भी टेक्स्ट है इसको कॉपी किया मैंने डायरेक्टली मैकबुक में पेस्ट कर दिया, क्या ज़बरदस्त सिस्टम है, देख रहे हो। और अगर जैसे मैंने कोई ब्राउजर में कुछ यूज़ कर रहा हूँ और मैंने इसको जो मल्टीटास्किंग का बटन है उधर दबाया ना तो नीचे ब्राउजर का मेरे को ऑप्शन आ जाएगा, मैं उस पर क्लिक करूँगा ना तो जो मैं अपने लैपटॉप में यूज़ कर रहा हूँ उसको मैं इसमें डायरेक्टली ओपन कर सकता हूँ। तो भाई इकोसिस्टम बहुत अच्छा काम करता है। लेकिन एयर ड्रॉप तो भाई अरे वाह यार, एयर ड्रॉप माँ की आँख एक नंबर है। लेकिन जब से ये 14 बीटा आया ना, iOS 14 का बीटा, थोड़ा एयर ड्रॉप भी दिक्कत दे रहा है। बाकी ओवरऑल भाई परफॉर्मेंस बहुत अच्छा, सॉफ्टवेयर तो एक नंबर है। लेकिन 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 प्रॉब्लम यह है कि आप इसको बिल्कुल भी कस्टमाइज नहीं कर सकते। मतलब एक बात बताओ मेरे को, इस पे जैसे अभी ये तो छोटा फोन है तो चलो कोई नहीं, इस पे चार आइकन सामने रख सकते हो आप, भाई पांच क्यों नहीं? क्या दिक्कत है? बड़े फोन में पांच रख देना होता ना मेरे को, क्या दिक्कत है भाई एप्पल वालों। अभी विजेट है चलो ठीक है, लेकिन अगर ये नेक्स्ट पेज पे विजेट नहीं है तो ये जो आइकन है वो उधर ही रहेगा ऊपर, उसको मैं नीचे बीच में कहीं नहीं रखूँ और खाली मैं वॉलपेपर चेंज कर सकता हूँ, आइकन वगैरह कुछ नहीं चेंज कर सकता। ऐप को साइड लोड करना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल है इसमें। तो मतलब थोड़ा रिस्ट्रिक्शन है, लेकिन वो रिस्ट्रिक्शन की वजह यह है कि इसमें हमें बहुत ही ज़बरदस्त प्राइवेसी मिलती है। प्राइवेसी और iOS 14 तो भाई ज़बरदस्त है। iOS 14 के वजह से तो कितने सारे एप्लीकेशंस पकड़े गए कि भाई वो क्लिप बोर्ड का नया सिस्टम आया कि क्लिप बोर्ड इधर कॉपी क्या क्या क्लिप बोर्ड में तुम अगर कुछ कॉपी करते हो ना तो कौन कौन सा एप्लीकेशन वो तुम्हारा क्लिप बोर्ड का डेटा एक्सेस करता है, वो सारी चीज़ें iOS 14 बताता है। तो भाई सिक्योरिटी के मामले में तो एक नंबर है। अभी देखो सॉफ्टवेयर की मैं बात करूँ ना, इसमें जो गूगल के एप्लीकेशंस है या फिर जो फेसबुक या इंस्टाग्राम है वो नॉर्मल कोई भी ANDROID फ़ोन से ना ज़्यादा बेटर चलता, बहुत ज़्यादा बेटर चलता। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ, जैसे आप कोई भी कपड़े के शोरूम में गए जहाँ पर रेडीमेड शर्ट मिलता है, तो वहाँ पर अगर आप शर्ट खरीदोगे या फिर आप एक डेडिकेटेड टेलर के पास जाओगे जो कस्टम शर्ट बनाता है, तो वो कस्टम शर्ट आपको अच्छे से आएगी या फिर वो रेडीमेड शर्ट आपको अच्छे से आएगी। मैं समझ रहे हो मेरी बात? तो जो एप्पल है ना वो बहुत कम फोन्स बनाता है, बहुत कम हार्डवेयर बनाता है, जिसकी वजह से जो डेवलपर्स हैं उनको सॉफ्टवेयर को ऑप्टिमाइज करने के लिए वो कम हार्डवेयर को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, तो कस्टम फिट वो पर्टिकुलर फ़ोन के लिए उन लोग बना देते हैं वो सॉफ्टवेयर को, तो बहुत अच्छे से चलता है। हालांकि जब ये ANDROID की बात आती है तो भाई बहुत सारे तो सबके लिए एक ही सॉफ्टवेयर बना के दे देते हैं, एक ही साइज़ का सॉफ्टवेयर। साइज़ बोल रहा हूँ मतलब वो कपड़े का एग्जाम्पल लेके समझो तो वैसा ही होता है। तो फिर भाई किसी में अच्छे से चल रहा है, किसी में अच्छे से नहीं चल रहा है ANDROID में, वेर इसमें भाई बहुत अच्छे से चलता है। तो मेरे हिसाब से भाई सॉफ्टवेयर के मामले में बहुत अच्छा है, लेकिन नो कस्टमाइजेशन एट ऑल। और अभी देखो कस्टमाइजेशन की बात कर रहा हूँ, साला इसका कैलकुलेटर इतना टट्टी है। एक बार मैंने जैसे फाइव दबाया, प्लस दबाया ना, तो प्लस के बाद उधर पे कुछ आइकन ही नहीं आ रहा। इसका क्लॉक, अगर मैं अलार्म लगा रहा हूँ तो अलार्म लगाने के बाद मैं अगर अलार्म ऑन करता हूँ तो ANDROID में मेरी आदत है कि उसमें ये दिखा था कि इतना टाइम बाकी है तुम्हारे को अलार्म, मतलब उठने में तुमको इतने टाइम का अलार्म है, समझ रहे हो ना मेरी बात, कि सेवन आवर्स या एट आवर्स, इसमें दिखाता नहीं है वो, तो तुमको मन में कैलकुलेट करना है इतने घंटे का है, तो ये मसला हो गया दूसरा। और फाइल का शेयरिंग सिस्टम भाई बहुत ही टट्टी है इसका, मतलब अगर मैंने इसके अंदर कोई वीडियो लिया और उसको मैंने इसके अंदर डाला एयर ड्रॉप से, तो वो फोटोज में दिखेगा, लेकिन वो वीएलसी में नहीं दिखेगा। उसके लिए मेरे को फोटोज में जाकर उसको सेव करना पड़ेगा वीएलसी में, और दोनों जगह पे सेव रहेगा वो, दोनों जगह पे अलग अलग स्टोरेज खाएगा। देखो ये क्या अजीब सी लीला है इन लोगों की, मेरे को क्या मालूम। मेरे को लगता है ये सारी चीज़ें सिक्योरिटी के लिए या फिर पता नहीं क्या है ये एप्पल का, मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। ये थोड़े बहुत इशूज है। और आई क्लाउड तो भाई महाटट्टी है, बार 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 नोटिफिकेशन आता है भाई तुम्हारा आई क्लाउड स्टोरेज फुल हो गया। तो देखो उसके बाद मैं व्हाट्सअप की बात कर रहा था, गूगल का कोई भी फ़ोन ले लो, कोई भी ANDROID फ़ोन ले लो बेसिकली, तो व्हाट्सएप जो है उसका जो डेटा होता है वो गूगल ड्राइव से सिंक रहता है एकदम परफेक्टली, तो कोई भी फ़ोन से फ़ोन में मूव करने में आसानी रहती है। इसमें मैं व्हाट्सएप डाल ही नहीं पाया क्योंकि उसके लिए मेरे को दो ढाई हज़ार रुपये का अलग से सॉफ्टवेयर खरीदना पड़ेगा व्हाट्सएप को डालने का, और प्लस ई सिम का एक मसला है, तो अगर मैंने इसमें ई सिम ले लिया उसके बाद मेरे को ना दूसरे फ़ोन पे जाने के लिए ये फ़ोन को स्विच ऑफ करवाना पड़ेगा, मतलब ये जो सिम कार्ड है उसको स्विच ऑफ करवा के दूसरा फिजिकल सिम नया निकालना पड़ेगा, तब मैं उस पर स्विच कर सकता हूँ। तो मैंने इसमें दूसरा सिम डाला नहीं, सिंगल सिम ही यूज़ कर रहा हूँ। मतलब अगर फ्रीक्वेंटली स्विच करते हो डबल सिम वाले हो तो फिर मसला देगा। देखो आप टॉरेंट एक्सेस नहीं कर सकते, हाँ I know I know torrent illegal है, बट स्टिल मैं बता रहा हूँ आप लोगों को, ये फोन में एक्सेस नहीं कर सकते ना। तो इसमें कॉल रिकॉर्डिंग होती है, ये भी एक अलग मसला है साला। कुछ कुछ मसले हैं इसमें, लेकिन कुछ कुछ अच्छी चीज़ें भी है। अब जैसे कि इसमें आई पी सिक्सटी सेवन का वाटर रेजिस्टेंट रेटिंग है। अब बारिश हो रही है तो मैं बाहर हूँ तो मेरे को टेंशन नहीं कि भाई बारिश हो रही है फ़ोन को अंदर रखो नहीं तो भीग जाएगा, बिंदास मैं बारिश में घूम रहा हूँ बात कर रहा हूँ तो टेंशन नहीं है। तो ये एक पीस ऑफ माइंड रहता है भाई, हाँ अच्छा है। तो सॉफ्टवेयर की बात कर ही रहा हूँ तो भाई ये जो फ़ोन है ना, ये एप्पल अभी आने वाले फ्यूचर में छः से सात साल तक के सपोर्ट देने वाला सॉफ्टवेयर का। इवन दो बैटरी तो हक देगी दो तीन साल में, तो दो तीन साल के बाद आपको बैटरी बदलवानी पड़ेगी, लेकिन फिर भी उसके बावजूद ये जो Apple A thirteen bionic chipset है ये तो पाँच छः साल आराम से आंख बंद करके चलेगा भाई। So that's a very good thing. तो अगर Long term के लिए चाहिए तो भाई बहुत सही है। अभी मैं सिक्योरिटी की बात करूँ तो सिक्योरिटी तो भाई सॉफ्टवेयर वाइज तो बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी की सिक्योरिटी हमको यहाँ पे मिलती है। अभी हार्डवेयर वाइज बता रहा हूँ तो यहाँ पे हमको ये टच आईडी मिल जाती है, काफ़ी ज़्यादा फास्ट है, देख लो, खाली टच किया अभी ऐसा ओपन है ना तो टच करते खुल जाता है, टच किया खुल गया, या तो फिर इसको दबाओ खुल जाता है, दबाओ खुल जाता है। बाय द वे एक चीज़ तो मैं बताना भूल गया, ये जो बटन है ना ये एक्चुअल में बटन नहीं है, लेकिन इसके अंदर वाइब्रेशन मोटर ऐसा है, टैप्टिक इंजन बोलते हैं उसको, इतना ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का ना कि इसको दबाओ ना तो ऐसा फील होता है कि साला बटन दब रहा है, लेकिन वो एक्चुअल में बटन नहीं दबता, खाली फोन वाइब्रेट होता है। जब फोन स्विच ऑफ करो ना, स्विच ऑफ हो जाता है फोन, तो ये दबता नहीं है। अब एक चीज़ मैं बोलूँगा कि अगर आप आई मैसेजेस वगैरह यूज़ करते हो ना तो इसके अंदर वो एनिमोजी वगैरह कुछ नहीं है, क्योंकि इसमें फेस आईडी नहीं है, सो वो चीज़ याद रखो। थ्री डी टच वगैरह भी नहीं है। अभी मैं साउंड क्वालिटी और कॉल क्वालिटी की बात करूँ तो भाई कोई दिक्कत ही नहीं है। Four G, V O L T, V O I fi सब कुछ है, और फाइव जी नहीं है बेसिकली, तो Long term में थोड़ा ये देखना पड़ेगा खाली अभी। लेकिन अगर मैं कॉल क्वालिटी की बात करूँ, साउंड क्वालिटी वगैरह, तो भाई बहुत ही ज़बरदस्त है। कॉल क्वालिटी ईयरपीस के थ्रू भी एक नंबर है। अभी देखो अगर मैं साउंड क्वालिटी की बात करूँ तो साउंड क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, मतलब ये वन प्लस लेवल पे नहीं है लेकिन सेटिस्फाइबल है ऐसा मैं बोलूँगा। तो भाई इसकी नोटिफिकेशन जो शेड है, जो नोटिफिकेशन पैनल है, वो तो वहाँ टकती है, इवन तो नोटिफिकेशन मिस नहीं होती है इसमें, ये चीज़ अच्छी है। भाई फालतू की नोटिफिकेशन तो पहली बात आती नहीं है, दूसरी बात अगर नोटिफिकेशन आई ना तो ठीक है, लेकिन जो नोटिफिकेशन का ग्रुपिंग सिस्टम है एकदम बकवास है। तो हाँ नोटिफिकेशन पे कुछ काम करने की जरूरत है और थोड़ा कस्टमाइजेबिलिटी और इसकी बढ़ जाएगी ना तो मजा आ जाएगा। या तो फिर इसको जेल ब्रेक करो, फिर फायदा क्या है यार जेल ब्रेक करके, सिक्योरिटी तो खत्म हो जाएगी ना हमारी। iPhone SE 2020 मेरे हिसाब से बहुत ही ज्यादा अच्छा फ़ोन है, लेकिन फ़ोन सबके लिए नहीं है, फ़ोन सिर्फ उन लोगों के लिए है जिनके पास फिलहाल आईफोन 6, 7 या 8 है, छोटा वाला 4.7 इंच वाला मॉडल, प्लस वाला मॉडल नहीं बोल रहा हूँ, वो अगर इस पे अपग्रेड करते हैं तो भाई उनके लिए तो बेस्ट है। और अगर आपके पास कोई प्लस वाला मॉडल या तो फिर कोई बड़ा फोन है या फिर ANDROID से आप इस पे आना चाहते हो तो भाई मत आओ, सिंपल सी बात है। इससे अच्छा आईफोन टेन आर ले लो, इससे बड़ा डिस्प्ले भी मिलेगा और काफ़ी ज़्यादा अच्छा फ़ोन है वो। खाली इसमें उसमें ये फ़र्क है कि उसमें एक साल कम सपोर्ट मिलेगा आपको, लेकिन उतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा, थोड़ा एक साल पुराना चिपसेट है उसमें। और अगर आप न्यू फ़ोन लेना चाहते हो, फर्स्ट फ़ोन लेना चाहते हो, बहुत अमीर हो तो भाई ले सकते हो, ये फ़ोन काफ़ी अच्छा है। अगर आपके पास बहुत सारे एप्पल के डिवाइसेस है then this is a very good phone for you. तो बस गाइस इतना ही बोलना था मुझे इस वीडियो में। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आप लोग के लिए हेल्पफुल थी। अगर हेल्पफुल थी, ज़रा भी ऐसा लगा कि भाई हाँ दमदार था वीडियो, अच्छा लगा, तो लाइक कर दो यार, और फिर चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। बस guys thank you so much for watching this video, bye.